और आपको सिदे लिए चलते हैं गोरकपुर जहां पर रोइंग चांपिंशिप का समापन कारिक्रम हो रहे हैं सुनते हैं मुख्यमंत्र योगिया इतनाथ को गोरकपुर के सांसद सी रविकिसन शुकला जी कुसी नगर के लोगप्रिय सांसद और गोरकपुर में भी जो सवयोग करते हैं ऐसे सी बिजे दुबी जी रोइंग फैंटिशन ओप इंडिया की अध्यक्स शिमती राजलक्षमी शिंग देव जी विधान परिशा सदस्या और उत्तरप्रदेश रोइंग ऐसोसेशन के संग्रक्षक सिपवन कुमार सिंग चोहां जी मानने विधायक और अध्यक्स उत्तरप्रदेश रोइंग ऐसोसेशन रानी पक्साकल लेका सिंग जी गोरकपुर के महापोर डॉक्टर मंगलेश स्रिवस्तो जी मानने विधायक गर्ण सिफथेबाद्दूर सिंग जी महंदरपाल सिंग जी ताजेश त्रिपाटी जी विपीन सिंग जी प्रदीब सुकला जी डॉक्टर बिमलेश पास्वान जी इंजिनियर सर्वन कुमार निसाथ जी खेलन देशक डॉक्टर आरपी सिंग जी एसेन रोईंग फैडरेशन के उपाध्यक्स कर्णल सिपी सिंग जी आज के से कारिक्रम उपस्तित रोईंग फैडरेशन से जड़ेवे सभी पदादिकारिकन और पचिस्वी सब जूनियर नेशनल रोईंग प्रतिवक्ता में भागिदार बन रहे देश भर से आई भे सभी प्रतिवागिगर्ण उनके कोचेच हैं इस पूरिय फैडरेशन से जड़े भे जो रैफरी और अन्य पदादिकारिकन बहना और भाईयों मैं सबसे पहले रोईंग फैडरेशन ओफ इंडिया और उत्तरब्रदेश रोईंग एसोसेशन से जड़े भे अपने पदादिकारियों का हिरदे से धन्यवाद दूँगा कि उन्होंने एक प्रतिष्ठित प्रत्योकता गोरकपुर की स्रामगड ताल में आयुचित की जो आज से साथ वर्स पहले उपिक्सित सा पड़ा हुआ था दस वर से पहले तक गोरकपुर और पूर्वी उत्तरप्रदेश की अपराद का ये गड़ था और आज भगवान राम की किरपा से रामगड बन चुका है तो यहाँ पर इतनी अच्छी नेशनल प्रत्योकताइं हो रही है अभी हम लोगों ने यहाँ पर दो प्रत्योकताओं को देखा है क्या जनून है और मुझे लगता है कि आने वाले समय में यहाँ और भी अच्छे ढंग से यहाँ देखने को मिलेगा यह मेरे लिए अत्रिक्त प्रसंता का च्छण है जब मैं यहाँ पर उत्तरप्रदेश के उन खिलाडियों के बारे में जोनोंने अंतराश्तिय स्तर पर रोइंग प्रत्योक्ता के माध्यम से अपने कैरियर को आगे बढ़ाया है सीपुनीत कुमार यह मुझफ़न अगर के रहने वाले हैं खेल कोटे के अंतरगत जिला युवा कल्याना दिकारी देवरिया के पत्पर नहीं तैनात्री किया है सीकुद्रातली यह लखनों के निवासी है वर्स 2005 में लक्षमन पुरस्कार से सम्मानित हुए है अंतराश्टे रोइंग प्रत्योक्ता में स्वर्ण पतक और रज़त पतक प्राप्त किये हैं 2024 में विक्स गेम्स में यह भारती टीम की प्रसिक्षक की रूप में इन्होंने अपनी सहभाकता की है सी अर्विंद सिंग यह बुलंद सर के निवासी है ACN गेम्स 2023 में रज़त पतक प्राप्त किये हैं और टोक्यो ओलंपिक में भारती टीम का इन्होंने प्रतनित्व किया है मुहमद आजाद इस सुल्तानपुर के निवासी है ACN गेम्स 2014 में कांसे पतक प्राप्त किये हैं और 2023 में चाइना में आयोजित पैरा ACN गेम्स में भारती टीम के प्रसिक्सक रहे हैं सिलोकेश कुमार यहापुर के निवासी है ACN गेम्स 2010 में रज़त पतक प्राप्त किये और वर्स 2019 में रोइंग ACN गेम्स भारती टीम के प्रसिक्सक रहे हैं सिराजिश कुमार इस संत कभीर नगर के निवासी है, एसेन गेम्स 2010 में दो रज़त पदक प्राप्त किये, 2023 में एसेन गेम्स यों वर्ड कप तथा 2022 में एसेन चेंपियंशिप और वर्ड कप में ये भारती टीम की प्रसिक्षक की रूप में अपनी सेवाएं दिये हैं। यानि उत्तर प्रदेश में इस खेल के लिए अनेक संभावनाएं हैं और उन संभावनाओं से अपने आपको तरास करके इन खेलाडियों ने ऑलम्पिक में प्रतिफाग किया, एसेन गेम्स में नहीं मेडल पराप्त किये, विश्वा चेंपियंशिप में मेडल पराप्त किय और आज न केवल उन खेलों में प्रतिफाग कर रहे हैं, बलकि प्रसिक्षक की रूपे भी अपने दाहितों का कुसलता पुरुवक निर्भन करने का कारे कर रहे हैं, यहाँ पर अभी जो बात उत्तर प्रदेश रोइंग एसोसेशन के अध्यक्स, माने विधायक रानी पक सालिका सिंग जी ने जो बात कही है, और यहाँ पर जो रोइंग फैटेशन ओफ इंडिया की अध्यक्स, सिमति राज लक्षमी सिंग देव जी ने भी जो बात कही है, वाटर स्पोर्स का एक कॉंपलेक्स हम लोगों ने यहाँ गोरकपुर में इसी ताल के किनारे बनाया है और रोइंग फैटेशन के लिए भी हम लोग इसमें स्पेस उपलब्द करवाएंगे और मुझे लगता है कि यह लोग अपनी तैयारी करें उत्तर प्रदेश और गोरकपुर में पूरवे उत्तर प्रदेश में इस परकार की गज़िविति को आगे बढ़ाने के लिए प्र देख रहा था कई खिलाडी प्रतकाल मंदिर परिशर में थे और मैंने जब उन लोगों से पूछा मैंने कभी कहां से हो तो उसमें कोई महराष्ट का था कोई बंगाल का था कोई किसी राज्य से था मुझे अच्छा लग रहा था कि देखिए देश के अलग-अलग कोने से आकर कि लोग न किवाली यहां को समझने का प्रियास कर रहे हैं बलकि अपनी पृतिवा और अपनी उर्जा का बहुतर उपयोग एक सकारत्मक दिसा में लगाने का कारे कर रहे हैं पैनोर भाईयों, जब हम अच्छा सोचते हैं, तो हमारी उर्चा सकारत्मक्ति सामे आके बढ़ती है, समाज के निर्माण के लिए, राष्ट के उत्थान के लिए, खेल और खेल गद्विधियां, उन सब का आज हिस्सा बन चुकी है, पिसने दस वर्ष में प्रधानमंत्री मोदी जी के नित्रुत्व में, उनकी नित्रुत्व में, उनकी लिडर्शिप में, आज भारत के अंदर, खेल और खेल कुद से जुड़ी ही गद्विधियों में, बहुत परिवर्टन आया है, खेलो इंडिया खेलो का मद्व का हो, सांसाथ खेल कुद प्रतियुकता हो, फिट इंडिया मॉमेंट हो, ये सभी खेल और खेल कुद की से जुड़ी विकद्विधियां है, और इसी का पेड़ाम है, कि उत्तर प्रदेश ने भी अपने आपको प्धान मंत्री मोदी जी के सविजन के साथ जोड़ने का कारे किया है, बड़े पैमाने पे आज एक कारेकरम चल ले है, उत्तर प्रतियुकता के लिए, उसके प्रसिक्षन के लिए, रामगड ताल तो अपने आपको तयार करेगा नहीं, उत्तर प्रदेश में प्राकरतिक जल स्रोतों का और जल संसादनों का कमी नहीं है, ठेर सारी जील हमारे पास हैं, एक उसर मिलेगा तो मझे लगता हर जन्पद में इस प्रकार की जील उपलब्द हो सकते हैं और उसका लाब रोइंग प्रतिक्ता के लिए तैयार कर रहे सभी युवाओं को प्राप्त हो सकता है, खेल कोत की गद्विधियों का आगे बढ़ाने के लिए हमारे पास 57,000 से दिक ग्राम पंचैते हैं और ग्राम पंचैत में खेल का मैदान हो, हर विकास खंडस्तर पर एक मिनी स्टेडियम हो, जन्पदस्तर पर स्टेडियम का निर्माण हो, इन कारिक्रमों को तो सरकार युद्दस्तर पर बढ़ाई रही है, ग्राम पंचैत को जो धंदा से उपलब्द होती है, उस ग्राम पंचैत की केंद्री और राज्य बित्व से जुड़ीवी योजना के बारे में प्रात्मिक्ता तैक करते समय ग्राम पंचैत से ये भी कहा जाता है, कि खेल का मैदान और ओपन जिम के लिए वे अपने आपको तैयार करें, क्योंकि ये कद्विधियां रहेंगी, खेल और खेल कुछ से जुड़ी भी कद्विधियां रहेंगी, तो बच्चे नकारात्मक पिसा में नहीं जाएंगे, और आज तेस में कैरियर भी सांदार है, आपने देखा होगा, 2020 में हम लोगों ने अपनी खेल नीती बनाई, खेल नीती में, ओलम्पिक में, एसियन चैंपियनसिप में, कॉमन वेल्थ गेम्स में, या वर्ड चैंपियनसिप की प्रत्योकता में, देश के लिए मेडल जीते वाले खेलाडियों को, हम सीधे नौकरी सासन के विभागों में अपलब्द करवाते हैं, ओलम्पिक में जिन खेलाडियों ने, मेडल जीते हैं, टोक्यो ओलम्पिक में, ललीतुपाद्या ने मेडल जीता, तो उन्हें हम सीधे डिप्टी एस्पी बनाए, इस बार भी भारती हौकी टीम में, उत्तरप्रदेश से दो खेलाड़ी थे, सी ललीतुपाद्या और सी राजकुमार पाल, राजकुमार पाल के लिए भी हम लोगों ने गोशना की है, ऐसे अनेक खेलाड़ीों को, पांच सो से अधिक खेलाड़ीों को, अब तक हम उत्तरप्रदेश सासन के अलग-अलग विवागों में सास के सेवा के साथ जोड़ चुके हैं, तो मेरा कहना है कि आज खेल अपने आप में, जीवन को आगे वढ़ाने का एक ससक्त माध्यम बन चुका है, स्वस्त सरीर तो बनाता ही है, स्वस्त मस्तिष्ट तो उसके साथ जुड़ता ही है, लेकिन उसको कैरियर को आगे वढ़ाने का भी एक ससक्त माध्यम उन्हें पराप्त होता है, और मुझे अच्छा लगा, कि आज यही रामगड़ ताल, परिवर्तन यही होता है, जो परिवर्तन, जिसके बारे में लोग कहते हैं, कि क्या परिवर्तन है, तो परिवर्तन यही है, कि आज से दस वर्ष से पहले इसी रामगड़ ताल में, गोरकपुर और दुर्विय उत्तर प्रदेश की सभी प्रकार के अपराद होते थे, इसके आसपास के छेतर में होते थे, और आज यही रामगड़ ताल, लोगों के आकरसन का केंदर भी है, और खेलकूत की गद्विद्यों को आगे बढ़ने का भी एक बहतरीन डिस्टिनेशन बन चुका है, आप देखे इसके किनारे एक से एक होटल बन रहे हैं, यानि इसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता था, अलग विसे हैं कि रवी किसन आपको न खिलाएं, लेकिन ये प्लोटिंग रिस्टोरेंट तो आपके लिए तयार है, ये गद्विद्यां बताती हैं कि एक उर्जा सकारत्मक दिसा में है, और इसलिए खेल और खेल पूत की गद्विद्यों के लिए सरकार के अस्तर पर अनेक प्रियास प्रारम भे हैं, ओलम्पिक गेम्स में, एकल गेम्स में कोई खिलाड़ी अगर मेडल जीतता है, गोड मेडल जीतता है, तो राजजे सरकार की तरस्वे हम उसे 6 करोड रुपिया देते हैं, रज़त पदक पर 4 करोड देते हैं, कांसे पदक पर 2 करोड देते हैं, और प्रतिभाग करने के लिए कोई ओलम्पिक में राज्य सरकार कर राज्य से जुडावा कोई ब्यक्ती है उसे 10 लाक रुपे की सायता भी राज्य की और से प्रतिभाग करने का ही कियों उपलब्द करवाते हैं टीम गेम पर स्वण पदक पर 3 करोड रजद पर 2 करोड और कांसे पर 1 करोड की राज्य उपलब्द कराते हैं कॉमन वेल्थ में 16 पदक पर 1.5 करोड रज़त पदक पर 75 लाग कांसे पदक पर 50 लाट और प्रतिभाग करने के लिए 5 लाग रुपे की सायता राज्य सरकार ने उपलब्द करवाती है एसियन गेम्स में गोड पर 3 करोड रज़त पर 1.5 करोड तांसे पदक पर 75 लाट और प्रतिभाग करने का 5 लाग वर्ड चेंपियन सिप में 16 पदक पर 1.5 करोड रज़त पदक पर 75 लाग कांसे पदक पर 50 लाग और सेप गेम्स और निशनल गेम्स में एकल में 6 लाग जोड़ पदक पर 4 लाग रज़त पदक पर और कांसे पदक पर 2 लाग और टीम गेम्स में 16 पदक पर 2 लाग रज़त पर 1 लाग और कांसे पदक पर 50 लाग 50,000 रुपी की साहता हम लोग उपलप्द करवाने का कारे करते हैं पुराने खिलाडियों को जो कोचिज का काम कर सकते हैं उन्हें ऐसे खिलाडियों को हम लोग 1.5 लाग रुपी प्रतिमा के मान्दे पर प्रदीश के अंदर अलगलग खील के लिए कोच के रूपे भी बनारे उहां उन्हें यहां पर प्रदीश में नुक्त दे रहे हैं पदम पुरुषकार से सम्मानित खिलाडियों को भी प्रतिमा 20,000 रुपे की रासी उन्हें उपलब्द करवाते हैं असक्त और विब्दाकरस्त राज्य खिलाडियों को चार हजार रुपे रास्तिय स्तर के खिलाड़ी को छे हजार और अन्तरहस्तिय खिलाड़ीयों को दस हजार रुपे प्रतिमा की बित्तिय सायता भी राज्य सरकार उपलब्द करवाती है एकलब पैड़कोस के स्थापना के माद warmer से अब तग 140 खिलाडियों को हम लोगोंने रासिय उपलब्द करवाई है और उत्तरवर्देश अब मेरट में अपना पहला स्पोर्स इनुश्टी भी बना रहा है जो बहुत सीगर बन करके तैयार होगा खेल और खेल कद्विदियों को आगे वढ़ाने और खिलाडियों को प्रोथसाहन करने के लिए आज डवल इंजन की सरकार पूरी प्रतिवदता के साथ कारे कर रही है और मुझे प्रसंता है कि रोइंग फैडरेशन ने सब जूनियर नेशनल चैंपियन्शिप को गोरकपूर में अईजित किया है और आज इस से जुड़ी भी प्रतिवदता का अब ये फाइनल मेंच यहां पे चलना है वरत्मान में मुझे फुरा विश्वास है कि आपका ये गोरकपूर का जो ये प्रवास है इस फैडरेशन का भी और इस प्रतिवदता का भी ये आनंद पुर्ण रहा होगा आप सब के जो मेडल जीत रहे हैं उन सभी खिलाडियों को मैं बढ़ाई देता हूँ जिनोंने बहतरीन प्रियास किया लेकिन मेडल से बंचित रहे हैं उनकी प्रति मेरी सानव होती है लेकिन उनका प्रियास कभी विफन नहीं होगा बलकि आने वाले समय में वे और अच्छा प्रदर्शन करेंगे तो मैडल उन्हें केवल यहीं पे नहीं बलकि राश्टे रंतराश्टी प्रतियोगतां में उन्हें मेडल अवस्य प्राप्त होगा इस विश्वास के साथ मैं एक बार फिर से रोइंग फैडरेशन ओफ इंडिया को उत्तरप्रदेश रोइंग एसोसेशन को और उनके सभी बदादिकारियों को हिर्दे से धन्यबाद देते वे आप सब की प्रतिय अपनी मंगल में शुब कामनाई देता हूँ आप सब को दिपावली की भी हिर्दे से बदाई और मंगल में शुब कामनाई देता हूँ धन्यबाद जैहिन